हालेलुया। बाइबल सारांश। कुरिन्थियों के नाम पौलुस प्रेरित की दूसरी पत्री। दूसरा कुरिन्थियों। यह कुरिन्थ की कलीसिया के लिए पौलुस की दूसरी पत्री है। इस पत्री में पौलुस अपने प्रेरिताई के अधिकार को दृढ़ करने का प्रयत्न करता है। समय एवं स्थान। एडी 56 में फिलिप्पी से यह पत्री लिखी गई है। लेखक। कुरिन्थियों की पहली पत्री का लेखक पौलुस है, यह स्पष्ट है। बाहरी और भीतरी प्रमाण यह पुष्टि करते हैं कि इस पत्री का लेखक भी पौलुस ही है। पृष्ठभूमि और संदर्भ। कुरिन्थियों की दूसरी पत्री की पृष्ठभूमि का पहला भाग पहली पत्री में देखा जा सकता है। पौलुस ने पहली पत्री इफिसुस से लिखी। पौलुस ने तीमुथियुस को कुरिन्थ भेजा। कुरिन्थ से पौलुस को यह समाचार मिला कि कलीसिया में पौलुस के प्रति विरोध आरंभ हुआ है और अयोग्य शिक्षा देने वाले कलीसिया में प्रविष्ट हो गए हैं। इस समाचार ने पौलुस को कुरिन्थ की कलीसिया से मिलने की प्रेरणा दी। प्रेरितों के काम में इस भेंट का कोई उल्लेख नहीं है, परंतु दूसरा कुरिन्थियों दो का एक, बारह का चौदह, तेरह का एक व दूसरा वचन कहता है। तेरह का एक व दूसरा में, में इसका उल्लेख स्पष्टता से दिखाई देता है। इस भेंट के समय कलीसिया के एक भाग ने पौलुस को अपमानित किया। इफिसुस लौट आने के बाद पौलुस ने अपराधी को क्षमा करने की इच्छा प्रकट करते हुए कलीसिया को पत्र लिखा और तीतुस के हाथ उसे भेज दिया। इस समय इफिसुस में हुए उपद्रव के कारण पौलुस ने इफिसुस छोड़कर त्रोआस में तीतुस की प्रतीक्षा की। वहां पर भी तीतुस ने मुलाकात न होने के कारण पौलुस मकिदुनिया चला गया। वहां पर तीतुस से मिलकर कुरिन्थ की कलीसिया के अधिकतर लोगों के परिवर्तन का समाचार सुना। समस्याएं अभी भी शांत नहीं हुई। यहूदी धर्म अगुवों से उपद्रव की संभावना को देखकर पौलुस ने फिलिप्पी में कुरिन्थियों की दूसरी पत्री लिखकर तीतुस और अन्य भाइयों के हाथ भेज दी। एक विवाद यह है कि दूसरे अध्याय में चौथा वचन, सातवें अध्याय में आठवें वचन में उल्लेखित पत्री कुरिन्थियों की पहली पत्री ही है और वह पत्री नहीं जो नष्ट हुई थी। इसी के आधार पर दूसरे अध्याय के पाँच से ग्यारहवें वचन तक, सातवें अध्याय का बारह वचन में उल्लेखित व्यक्ति वही व्यक्ति है जिसके विषय में पहला कुरिन्थियों पाँच में बताया गया है। विषय सात, पौलुस की विश्वास योग्यता और प्रेरिताई पर लोगों द्वारा उठाए गए प्रश्नों का उत्तर है। यह पत्री परंतु मुख्य रूप से पौलुस अति आवश्यक ईश्वरीय ज्ञान को इस पत्री के द्वारा स्पष्ट करता है। मसीह यीशु का मृत्यु से जिलाया जाना, सृष्टिकर्ता, कृपालु, शांति देने वाला परमेश्वर विश्वासियों को भी अपने साथ जिलाएगा। शैतान को इस संसार का ईश्वर और छल से काम करने वाला इन नामों से पुकारा गया है। मसीह के पाप क्षमा के लिए बलिदान के विषय में संक्षिप्त विवरण दूसरा कुरिन्थियों में दिया गया है। इब्रानी की पत्री के बाद पुराने नियम की कुछ बातें का वर्णन इस पत्री में देखा जाता है। प्रमुख पद चैप्टर 5 वर्स 17 टू 19। यीशु मसीह सब में सब कुछ। विषय विभाजन। पहला विभाजन अभिवादन, दूसरा विभाजन पौलुस की सेवा, उसके नीचे पौलुस की योजना, दुख देने वाले के लिए दंड, तीतुस का अभाव, सेवा का स्वभाव, उसके नीचे सेवा की विजय, सेवा की प्रशंसा, सेवा की नींव, सेवा का विषय, सेवा के लिए प्रतिकूल अवस्था, सेवा के लिए उत्तेजना, सेवा का संदेश, सेवा की रीति, कुरिन्थियों के लिए आह्वान। तीसरा विभाजन पौलुस का दान एकत्रित करना, उसके नीचे दान देने का नमूना, दान देने का उपदेश, दान देने की तैयारी, दान देने की प्रतिज्ञा। चौथा विभाजन पौलुस की प्रेरिताई, उसके नीचे प्रेरिताई के अधिकार, प्रेरिताई का स्वभाव, प्रेरिताई का कष्ट, प्रेरिताई की योग्यता। पांचवा विभाजन पौलुस का संदेश, उसके नीचे पौलुस का निस्वार्थ, पौलुस द्वारा चेतावनी, पौलुस द्वारा आशीर्वाद। यही है दूसरा कुरिन्थियों का सारांश। God bless you.